नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं PAWAN COMICS की एक और मज़ेदार comics, काला चोर। काला चोर, संपादक देवकी नंदन शर्मा, कहानी VIJAY KUMAR VATS, चित्र KISHOR OBEROI। बहुत समय पहले की बात है, ज्योतिगढ़ राज्य पर चरण सिंह नाम का राजा राज्य करता था। वह धन दौलत को ही सब कुछ समझता था। दुनिया में धन दौलत ही सब कुछ है। धन दौलत के बल पर ही दुनिया के सब कामकाज चलते हैं। मेरे पास अकूत धन दौलत है, इसलिए मैं इतने बड़े राज्य पर राज करता हूँ। वह सोचा करता था, मैं चाहूँ तो अपने राज्य की सड़कों को धन दौलत से पाट दूँ। धन के बल पर ही मेरे पास विशाल सेना है, उसके द्वारा किसी भी देश को मैं क्षण भर में ही कुचल सकता हूँ। इस संसार में धर्म, कर्म, स्त्री पुरुष, पुत्र, मित्र सब धन दौलत ही है। राजा चरण सिंह धन दौलत के मद में डूबा हुआ था। दूसरी ओर उसकी रानी चंद्रिका बहुत बुद्धिमान थी। उसका विचार था, धन दौलत तो तुच्छ चीज है, दुनिया में अगर कोई श्रेष्ठ है तो वह बुद्धि है, बुद्धि से श्रेष्ठ कोई नहीं है। एक दिन की बात है, राज उद्यान में अपनी रानी चंद्रिका के साथ घूमते हुए राजा चरण सिंह ने अचानक चंद्रिका से पूछा, रानी, क्या तुम बता सकती हो कि दुनिया में धन दौलत बड़ी है या बुद्धि? इस आकस्मिक प्रश्न को सुनकर रानी चंद्रिका सोच में पड़ गई। सच हमेशा कड़वा होता है। महाराज के मन में जो धन दौलत का मूल्य बना हुआ है उसे मैं अच्छी तरह जानती हूँ। तब मैं महाराज के प्रश्न का उत्तर कैसे दूँ? लेकिन महाराज को उनके प्रश्न का उत्तर तो देना ही होगा। वह चरण सिंह से बोली, महाराज, यदि आप सच ही जानना चाहते हैं तो सुनिए। मैं धन दौलत से बुद्धि को बड़ा समझती हूँ। बुद्धि से ही धन दौलत आती है और बुद्धि से ही दुनिया में सब कामकाज सुचारू रूप से चलते हैं। महाराज, मनुष्य के पास यदि बुद्धि न हो तो उसकी सारी धन दौलत यूं ही लुट जाती है। इसके साथ ही यदि किसी देश का राजा बुद्धिहीन हो तो शीघ्र ही उसका राजपाट चौपट हो जाता है। रानी चंद्रिका ने यह सब कहकर हमें बुद्धिहीन जताना चाहा है, यह तो हमारा सरासर अपमान है। यह सोच वह क्रोधित होकर चंद्रिका से बोला, रानी, तुम्हें अपनी बुद्धि का बड़ा ही घमंड है। मैं देखना चाहता हूँ कि तुम बिना धन दौलत के बुद्धि के सहारे कैसे अपना जीवन चला सकती हो। महाराज, मैं अपना कथन सिद्ध करने के लिए किसी भी प्रकार की कठिन से कठिन परीक्षा देने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, हम आज ही तुम्हें कुंतल वन में बने अपने महल में रहने के लिए भिजवाए देते हैं। तुम्हारी सेवा टहल के लिए केवल एक दासी ही तुम्हारे साथ उस महल में जाएगी। खर्च करने के लिए न तो तुम्हें कोई पैसा मिलेगा, ना ही कोई अन्य सामान। यह सब तुम्हें अपनी बुद्धि से ही वहाँ पैदा करना होगा। इसके साथ ही तुम्हारे वहाँ जाने से पहले तुम्हारे शरीर पर पहने सारे आभूषण भी उतरवा लिए जाएंगे।
उस महल में तुम बिना धन दौलत के छह मास तक रहोगी। छह मास तक हमारा तुम्हारा संपर्क बिल्कुल टूटा रहेगा। छह माह पश्चात हम स्वयं तुम्हारे पास कुंतल वन वाले महल में आएंगे और तब तुमसे पूछेंगे कि धन दौलत बड़ी है या बुद्धि। ठीक है महाराज, मैं कुंतल वन वाले महल में जाने को सहर्ष तैयार हूँ। वे दोनों उसी समय महल में वापस लौट आए। लीजिए महाराज, कुंतल वन जाने के पहले मैंने अपने सारे आभूषण उतार दिए हैं। अब हम तुम्हें कुंतल वन के महल में पहुंचाने का प्रबंध किए देते हैं। कुछ देर बाद ही रानी चंद्रिका रथ में बैठकर कुंतल वन की ओर जा रही थी। उसके साथ उसकी सबसे विश्वास पात्र दासी माला भी थी। मैं शीघ्र ही महाराज को दिखा दूंगी कि संसार में बुद्धि भी कोई चीज है, धन दौलत ही सब कुछ नहीं है। कुंतल वन के महल में पहुंचकर उसने दासी माला से कहा, माला, तू कहीं से छोटे छोटे पत्थर चुनकर ले आ। जो आज्ञा रानी जी। माला पत्थरों के टुकड़े लेने चली गई। कुछ देर बाद ही उसने कुछ छोटे छोटे पत्थर लाकर चंद्रिका को दे दिए। चंद्रिका ने उन पत्थरों को एक संदूकची में रखा और उस संदूकची को बंद कर दिया। इसके बाद उसने संदूकची पर लाल कपड़ा लपेटा। तत्पश्चात उसने संदूकची पर लिपटे लाल कपड़े पर अपने नाम की राजकीय मोहर की छाप लगा दी। माला, इस संदूकची को ज्योतिगढ़ के नगर सेठ धन्नामल के पास ले जाओ। इस संदूकची को धन्ना सेठ को देकर कहना कि रानी चंद्रिका ने 500 स्वर्ण मुद्राएं मंगवाई हैं। मगर सेठ धन्नामल से यह भी कहना कि छह माह पश्चात हम उसकी 500 स्वर्ण मुद्राएं मैं ब्याज के वापस लौटा देंगे और उसके पास से अपनी यह संदूकची वापस ले लेंगे। जो आज्ञा रानी जी, मैं अभी ज्योतिगढ़ के नगर सेठ धन्नामल के पास जाती हूँ। एक बात और, नगर सेठ से यह कहना कि रानी चंद्रिका चाहती है कि यह बात गुप्त ही रहनी चाहिए कि हमने उससे ब्याज पर धन लिया है, महाराज को भी इसकी भनक नहीं पड़नी चाहिए। ठीक है रानी जी, मैं उनको यह बात भी बता दूंगी। संदूक को लेकर माला कक्ष से निकल पड़ी। वह ज्योतिगढ़ के नगर सेठ धन्नामल के यहाँ पहुंची। सेठ जी, रानी जी ने यह संदूकची भेजी है और इसके बदले में 500 स्वर्ण मुद्राएं मंगाई हैं। माला ने रानी चंद्रिका की बताई सारी बातें धन्नामल को बता दी। धन्नामल ने माला से संदूकची ले ली और बदले में 500 स्वर्ण मुद्राएं उसे दे दी। सेठ जी, यह बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए कि महारानी जी ने आपसे ऋण लिया है। ठीक है। माला स्वर्ण मुद्राओं को लेकर रानी चंद्रिका के पास पहुंची। तब चंद्रिका ने थैली में से कुछ मुद्राएं निकालकर माला को देते हुए कहा, माला, इस महल में तो खाने पीने को कुछ भी नहीं है। तुम फिर ज्योतिगढ़ जाओ और स्वर्ण मुद्राओं के बदले खाद्य सामग्री ले आओ। जी रानी जी। माला स्वर्ण मुद्राएं लेकर पुनः ज्योतिगढ़ की ओर चल दी। स्वर्ण मुद्राओं के बदले माला ज्योतिगढ़ से जो खाद्य सामग्री लाई थी उसे खाकर चंद्रिका और माला कुंतल वन के उस निर्जन महल में दिन गुजारने लगी। न जाने क्यों महाराज ने रानी जी को इस एकांत महल में भेजा हुआ है। क्या रानी जी से कोई गलती हो गई थी?
धीरे धीरे उन दोनों को उस एकांत महल में रहते रहते पांच माह बीत गए। एक दिन, रानी जी क्षमा करें, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। पूछो माला। रानी जी, मेरी समझ में अभी तक यह बात नहीं आई कि महाराज ने आपको यह वनवास क्यों दिया हुआ है। माला, महाराज को अपने धन दौलत पर बड़ा घमंड है। उसी घमंड में चूर रहने से उन्होंने मुझे यह वनवास दिया हुआ है। वे तो सोच रहे होंगे कि बिना धन दिए मुझे छह माह के लिए इस एकांत महल में भेजकर उन्होंने मुझे सबक सिखाया है, पर यह उन्होंने स्वप्न में भी नहीं सोचा होगा कि सबक वे मुझे नहीं बल्कि सबक मैं उन्हें सिखाने वाली हूँ। मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझी रानी जी। तब चंद्रिका ने माला को सारी बातें विस्तार पूर्वक बताई। तत्पश्चात माला, अपनी योजना के अंतर्गत मैं महाराज को दिखा देना चाहती हूँ कि बुद्धि धन दौलत से बड़ी है। तुम्हें इस कार्य में मेरी मदद करनी होगी। मैं हर प्रकार से आपका साथ दूंगी रानी जी। बताइए मुझे क्या करना होगा? तुम्हें कल ही पुरुष वेश धारण करके ज्योतिगढ़ के दरबार में जाकर महाराज से वह कहना है जो मैं तुम्हें बताने जा रही हूँ। चंद्रिका ने माला को योजना समझाई। सारी बात जानने के पश्चात, ठीक है रानी जी, कल दरबार में जाकर मैं महाराज से ऐसा ही कहूँगी। दूसरे दिन ही माला पुरुष वेश धारण करके राजा चरण सिंह के दरबार में जा पहुंची। महाराज, मैं लुट गया, बर्बाद हो गया, मेरा सब कुछ लूट लिया। कुछ हुआ भी? आखिर कुछ बताओगे भी या इसी प्रकार प्रलाप करते रहोगे? महाराज, कल रात एक शातिर चोर ने मेरे घर में चोरी करके मेरा सब कुछ चुरा लिया। महाराज, वह जालिम चोर मुझे बिल्कुल ही कंगाल बना गया। चोरी और हमारे राज्य में? यह तो हम पहले ही बार सुन रहे हैं। हमारे राज्य में आज से पहले तो कोई चोरी नहीं हुई, फिर तुम्हारे घर में चोरी करने की हिम्मत किसकी हुई? महाराज, लगता है किसी दूसरे राज्य का कोई चोर हमारे राज्य में घुस आया है। महाराज, उसने मुझे कंगाल बनाया है तो बनाया, पर वह आपको भी नहीं बख्शने वाला है। तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? महाराज, वह चोर मेरी खाली तिजोरी में आपके नाम यह पत्र छोड़ गया है। चरण सिंह हैरान सा उस पत्र को पढ़ने लगा। राजा चरण सिंह, मैं बड़ा ही खतरनाक चोर हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी आदमी की आंखों का काजल भी चुरा लूं तो उस आदमी को इसका पता तक न चले। शायद तुम इस बात को ना मानो, इसलिए मैं तुम्हें इस बात का यकीन दिलाने के लिए शीघ्र ही तुम्हारे खजाने को चुराने वाला हूँ। तुम्हारी हिम्मत हो तो मुझे खजाना चुराने से रोक सकते हो। तुम्हारा शुभचिंतक काला चोर। पत्र पढ़कर चरण सिंह की भवित तन गई। दुस्साहसी चोर हमें खजाना चोरी करने की धमकी भी देता है और अपने को हमारा शुभचिंतक भी बताता है। उसने तुरंत खजांची को बुलाकर आदेश दिया, इस आदमी के घर में काले चोर ने चोरी की है। तुम खजाने में से धन देकर इस आदमी के नुकसान की भरपाई कर दो। जो हुक्म महाराज। खजांची माला को अपने साथ ले गया और उसे खजाने में से काफी धन दे दिया।
अब चरण सिंह ने खजांची को आदेश दिया, खजांची जी, काले चोर ने हमें खजाना लुटने की धमकी दी है, इसलिए तुम खजाने की सुरक्षा के प्रबंध कड़े कर दो ताकि काला चोर अपने ध्येय में सफल न हो सके। ऐसा ही होगा महाराज। इधर माला खजांची द्वारा दिया गया धन लेकर कुंतल वन में पहुंची। लीजिए रानी जी, महाराज ने मेरे नुकसान की भरपाई के लिए मुझे यह धन दिया है। माला, इस धन में से थोड़ा सा धन निकालकर बाकी संभाल कर रख दे, इसकी आवश्यकता हमें एक माह बाद पड़ेगी। रानी जी, इस थैली में से थोड़ा धन आप किस प्रयोजन से निकाल रही हैं? माला, इस धन से मैं तुम्हारे द्वारा दो घोड़े, दो सैनिकों की पोशाक और कुछ बड़ी बोरियां मंगवाऊंगी। माला थैली में से थोड़ा धन निकाल रानी द्वारा बताया सामान लेने चल दी।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। DHANYAWAD।